नमस्कार भाइयों, मैं RAJASTHAN GOAT FARM owner jay toshik बोल रहा हूँ। मेरा फार्म राजस्थान अजमेर में है। राजस्थान अजमेर के अंदर है। अजमेर से 15 किलोमीटर ब्यावर रोड, उदयपुर जोधपुर हाईवे से 15 किलोमीटर, हाईवे से 8 किलोमीटर अंदर बावता गांव के अंदर। अभी जो लोट में दिखाने जा रहा हूँ ना भाई, ये सिरोही अजमेरी बकरियाँ फुल हाइट लेंथ की है, चार चार महीने की लोडेड बकरियाँ हैं। ठीक है, लोडेड है तो लोडेड है। आप खुद जो बंदा जानकार होता है ना बकरियों के बारे में, वो नस्ल को पहचानता है भाई। ये चीज़ भी ध्यान रखना, क्योंकि नस्ल के ही पैसे लगे जाते हैं। तो ये चार चार महीने की लोडेड बकरियाँ हैं, हेवी बकरी है। अगर आप वज़न की बात करते हो, वैसे भाई अच्छी क्वालिटी की बकरियाँ है, ये बढ़िया टॉप क्वालिटी की बकरियाँ कभी तोल पे मिलेगी नहीं आपको। कहीं ट्राई कर लेना भाई, राजस्थान अजमेर है। बाकी ये वज़न की बात करूँ तो अस्सी, सत्तर अस्सी के जी एवरेज वेट की बकरियाँ हैं, हेवी बकरियाँ हैं। आप खुद एक बार हाइट लेंथ देखो बकरी की, और चार चार महीने की लोडेड है सारी, और एक टॉप क्वालिटी बकरी है। लगभग ये 20 बकरियों का लोट है। ठीक है, इसमें अजमेरी और सिरोही है, लेकिन हेवी है, हाइट लेंथ की है। आप इनकी एक पहचान अलग होती है भाई, एक हाइट लेंथ वाली बकरी की, एक नॉर्मल बकरी की, और एक बिल्कुल लो बकरी की, इसमें बहुत डिफरेंस होता है भाई। देखो मैं, मैं भी बहुत सारी बकरियों के वीडियो बनाता, कम रेंज की, हाई रेंज की, हर तरह की वीडियो बनाता रहता हूँ। और ये अभी प्रेजेंट में मेरे फार्म पे ये बकरियाँ अवेलेबल है, ये फार्म पे वीडियो बन रही है। ठीक है, मेरे फार्म पे अवेलेबल है, ये स्टॉकली माल है। और देख लीजिए हेवी है, सब लोडेड है भाई। जो जानकार बंदा होता है ना, जो अच्छे से जानता है प्रेगनेंसी से, भाई प्रेग्नेंट है। मोटी ताजी या फूली हुई बकरी प्रेग्नेंट नहीं होती है। प्रेग्नेंट बकरी का क्या पता है कि थनों से दूध पता, पता लगा जाता है, थन से दूध निकालते हैं, गाढ़ा गाढ़ा निकलता है। ठीक है, और उसके स्ट्रक्चर से ही मालूम पड़ जाता है कि लोडेड बकरी है। ये चार चार महीने की लोडेड है और हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट दो दो बच्चों के दो दो बच्चे ही देगी, क्योंकि साइज़ के हिसाब से पता पड़ता है और ब्रीड लाइन का फ़र्क पड़ता है भाई। ये आप खुद के आपके सामने है, आप एक बार नस्ल पे गौर कीजिए, बकरी पे गौर कीजिए, कैसी नस्ल है इनका। देखो एक एक स्ट्रक्चर अलग ही होता है हेवी बकरी होगा। देखो भैया, हेवी बकरी कभी भी आप हंड्रेड हंड्रेड परसेंट मेरी बात भले आपको, भाई मैं पहले बताता हूँ, मेरी बात भले तो आपको थोड़ी बुरी लगे या ख़राब लगे, उसके लिए पहले सॉरी, क्योंकि मैं जो चीज़ होता है ना वही बोलता हूँ भाई। मेरे मसाला वसाला लगाने या बोलने की आदत नहीं है भाई। बकरी तो दस हज़ार की है, मसाला लगा के उसको बोल दूँगा भाई पच्चीस हज़ार की है। मसाला लगाने वाला काम नहीं है। एक एक बकरी की स्ट्रक्चर, हाइट, क्वालिटी देख के ही बंदा, अगर कोई जानकार हो जो अच्छी ब्रीड पे डिपेंड करता तो उसे इस चीज़ का नॉलेज होता है कि भाई ब्रीड बकरी है, ब्रीड लाइन की बकरी और अच्छी नस्ल वाली बकरियों के पैसे कैसे लगे जाते हैं। ठीक है, देखो हर बंदा तोल की देखता है। अजमेर में इतना अच्छा आ, काम चल रहा है तोल वाला कि बंदा सस्ता देख तो पछताता है। देखो भाई एक चीज़ है, तोल पे ये चीज़ ज़्यादा होती है फ्रॉड।
वो चीज़ समझो। अजमेर में आओगे फ्रूट तो भैया देखो तोल पे अगर चीज़ लेनी ना तो मेरे भाई मान के चलो हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट तोल वाली चीज़ में आप फंस जाओगे। और एक बात ध्यान रखना, जो चीज़ अच्छी होगी ना, जो नस्ल वाली बकरी होगी, जो क्वालिटी वाली बकरी होगी ना, वो बंदा कोई भी तोल पे नहीं देगा। और देगा तोल पे तो वो अपना जुगाड़ जानता है भाई, ठीक है। तो इसलिए कह रहा हूँ जो चीज़ लेना ना तो आप नस्ल देख के पैसे लोगे ना। जो भाई देखो एक बात है, एक भाई है कि बंदा सौ बकरियाँ रख रखा है, ठीक है, उसमें बिल्कुल नस्ल वाली नहीं है, केवल एक नाम नाम सिरोही है बस, क्वालिटी नहीं है। एक नाम सिरोही रखने से कुछ फ़ायदा नहीं है भाई, क्वालिटी भी होनी चाहिए सिरोही में, सिरोही बकरी में। उसके हाइट लेंथ, गदर गर्दन की लेंथ देखो, ठीक है, उसकी स्ट्रक्चर बनावट देख लो, एक बकरी की बनावट से पता पड़ जाता है कि बकरी कैसी आगे जाके कैसी नस्ल है। अगर आप सौ बकरी रख रहे हो और एक बनावट और एक हेवी बकरी, ठीक है, एक हेवी नस्ल की प्योर सिरोही हसे प्योर सिरोही और अजमेरी नस्ल की बढ़िया हाइट लेंथ की बकरी अगर आप दस रखते हो तो सबसे बढ़िया दस बकरी रखने वाला है, सौ बकरी रखने वाला नहीं है, ठीक है। खाने का वो ही जरिया सी बड़ी सौ बकरी को खिलाओगे उससे अच्छा दस बकरी को अच्छे से खिलाओगे ना तो वो आपको अच्छे से फार्मिंग में प्रॉफिट देगी। इस चीज़ का ध्यान रखो भैया, दो पैसे ज़्यादा लगे चीज़ में इन्वेस्ट करो, कचरे के चक्कर में, केजी के चक्कर में मत पड़ो, सस्ते के चक्कर में मत पड़ो। अगर आप फार्मिंग में जा रहे हो ना मेरा भाई, मेरी एक बार वो सुन लो, फार्मिंग में जा रहे हो तो अच्छी चीज़ लो, अच्छे पैसे दो। ये सस्ते के जा आपने फार्म तो लाखों का बना लिया और आप सस्ता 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 ढूंढते हो तो उसमें फंसना भी, जब एक बात है फंस भी जाते हो और चीज़ भी अच्छी नहीं मिलती, ठीक है। एक बार इस बकरियों पे गौर करो भाई, मैं बहुत बारी वीडियो भी बनाता हूँ, बहुत सारी बकरियों को बनाता हूँ जिसमें तेरह हज़ार चौदह हज़ार भी बताता हूँ, पंद्रह हज़ार बताता हूँ, लेकिन वो ये इस टाइप की बकरी है वो रेंज की नहीं है। वो तेरह चौदह हज़ार की बकरी है ना, वो आप ती इस बकरी के तीन आ जाती है, दो तीन बकरी आ जाती है इस ये वो बकरियों के ये एक बकरी पड़ती है, क्योंकि इसकी नस्ल है भाई। मैं यह चीज़ समझा रहा हूँ कि अगर आप पचास या सौ बकरी रखते हो, सब कचरा रखते हो, सस्ती रखते हो दस बारह हज़ार की रेंज की, ठीक है, मेरे मानता है दस बारह हज़ार की बकरी कभी नस्ल की आएगी नहीं भाई। मेरे भाई मेरे मान के चलो, हाँ नाम सिरोही मिलेगा, नाम गुजरी मिलेगा, नाम अजमेरी मिलेगा, लेकिन नस्ल की नहीं देगा कोई भी, ठीक है। नस्ल की चीज़ की रेट ही अलग होती है, क्वालिटी होती है, हाइट होती है। जो जानकार बंदा होता है ना, जो बिल्कुल बकरियों में अच्छे से कीड़ा एक तरह का जानकारी, वो ही पैसे लग देता है बकरियों की क्वालिटी पे, ठीक है। रेंज देखो होती है, मैंने बोला कि भाई बारह तेरह चौदह हज़ार की रेंज की बकरियाँ लेते हो ना, उसकी वो दो बकरियों के सामने एक बकरी मिलती है ऐसी, ठीक है, ये चीज़ होती है। देखो चीज़ चीज़ के पैसे लगते हैं भाई। मैं मैं रेट बोल के आपको ऐसा नहीं कि भाई बहुत सारे बंदे बोलते हैं इस रेंज में बहुत मिलती है, मेरे भाई आपको मिलती होगी, लेकिन आप एक चीज़ का अगर आप पहचान होती है, सिरोही अच्छी नस्ल की पहचान हो ना, उस बंदे को रेटों का मालूम होता है कि क्या रेट होती है, ठीक है। जो चीज़ों चीज़ सामने है, इनका बॉडी वेट मैंने बता दिया। ये छः दांत है, ये सेकंड ब्यात और थर्ड ब्यात की है। ज़्यादातर सेकंड ब्यात की है, कोई एक दो बकरी थर्ड ब्यात की है, बाकी सेकंड ब्यात की बकरियाँ ये और फुल लोडेड है, hundred to hundred percent four month, चार महीने की लोडेड बकरियाँ हैं। हेवी बकरी है, आप एक दस बकरी भी पालोगे ना ऐसी तो मेरी गारंटी मान के चलिए आपका फार्मिंग में बेस्ट टू बेस्ट रिजल्ट निकलेगा। जो पचास पाल रहा है उससे अच्छा तो इसका रिजल्ट अच्छा निकलेगा। पैसे भी लगते हैं ना भाई, दो पैसे ज़्यादा लगे, मेरी बात मानो, दो पैसे ज़्यादा लगे, लेकिन चीज़ पे इन्वेस्ट करो। ऐसे हंड माल लेके मतलब नहीं है। मैं खुद पालता हूँ ना, मैं खुद भी रखता हूँ ना भाई, तो मेरे दिल में क्या आता है कि मैं हेवी से हेवी बकरी का एक जोड़ा रखूँ, ठीक है। एक दिल की बात बता रहा हूँ मेरे, जो जो मैं कहता हूँ कि हेवी से हेवी एक जोड़ा रखूँ, उसकी ब्रीडिंग कराऊँ। लेकिन भाई मेरी यही एक कहना है कि मैं रखने की बहुत सोचता हूँ, लेकिन मेरे फार्म एक ही होने की वजह से कोई ना कोई बंदा आके ले ही जाता है। क्या है कि मन में लालच आ जाता है, मैं ले तो दस हज़ार की, कोई बारह हज़ार दे रहा है, कोई तेरह चौदह दे रहा है, तो वो मन का लालच ख़राब रहता है। तो और बेचने का मन भी नहीं रहता, तो वो पीछे पड़ ही जाते हैं अगले बंदे, तो देना ही पड़ता है भाई। बाकी जो बंदा फार्मिंग कर रहा है, जो ब्रीडिंग सेटअप के लिए तैयार कर रहा है या तैयारी कर रहा है, ठीक है, ब्रीडिंग सेटअप, मैं ब्रीडिंग सेटअप की बोल रहा हूँ, मैं ईद वाले बकरे पाल के बेचने की नहीं बोल रहा हूँ भाई, वो उसका सेट उसका अलग है। लेकिन एक बकरियों के लिए ब्रीडिंग सेटअप खोलना चाहता है और जो भाई पचास बकरियों के लिए अपना इन्वेस्ट देना चाहता है, मैं उसके लिए ये राय दूंगा, आप पचास बकरी की जगह दस या पंद्रह या बीस बकरी, जितना पचास बकरी का अमाउंट आता ना, उसमें आपको बीस बकरी मिल जाए बढ़िया से बढ़िया टॉप क्वालिटी, तो मेरा मान के चलिए पचास से अच्छी वो बीस है, क्योंकि वो ब्रीडिंग सेटअप आपका सुधारेगी, नस्ल देगी, वो आगे जाके आपको टॉप से टॉप बढ़ती जाएगी। देखो नस्ल सुधारने का भी बहुत तरीके है भाई, नस्ल सुधारना ब्रीडर पे निर्भर है, लेकिन सारा ही ब्रीडर पे छोड़ देना, वो नस्ल सुधारना बहुत टाइम बदल जाता है। एक बकरियां भी इस नस्ल की हो, ब्रीडर भी नस्ल का हो ना, तो आपको इतना नस्ल सुधार में टाइम नहीं लगेगा। लेकिन बक, बकरियां देसी नस्ल की हो और ब्रीडर अच्छा हो तो उसमें टाइम लगता है, नस्ल सुधरती है, लेकिन टाइम बहुत लग जाता है। तो बकरी लो भाई, सेटअप जिसने बकरी फार्म का सेटअप किया है, अच्छी बकरी लेना चाहता है, आगे जाके अच्छा प्रॉफिट लेना चाहता है, तो अच्छी नस्ल ही रखो, ताकि आगे जाके अच्छे से अच्छा प्रॉफिट मिले आपको। बकरी ऐसी रखो भाई, देखो इस बकरी में आप देखो एक हाइट लेंथ देखो, आप खुद कहते पीछे का पिछवाड़ा जो देखोगे ना इतना मोटा दिखेगा बकरी का कि आप खुद अंदाज़ा लगा लो कि बकरी है चीज़ भाई। सारी बकरियां सेलेक्टेड पीस है, मैं जब भी लाता हूँ ना, मेरा ये कोई ऑर्डर का माल नहीं है, मेरा स्टॉक का माल है। मैं एक ब्रीडिंग सेटअप की सोचता हूँ, लेकिन नहीं है, मुझे पता नहीं बचेगी ये बकरियाँ, और वीडियो लगने के बाद डिमांड होती है, अगर वे मेरे वीडियो पे अगर वीडियो लगाता हूँ तो मेरे भाई, मेरे बहुत व्यूअर ऐसे हैं कि आप वीडियो लगाते हो तो वीडियो क्यों लगाते हो, जब सेलिंग ही नहीं करना तो वीडियो क्यों लगाते हो। भाई हर चीज़ का मोल नहीं होता, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आप एक बार फार्म आके देखोगे, ऐसे नहीं कि मेरे पास पंद्रह बकरी, आप बोलोगे तो मैं पचास बकरी इस टाइप की अवेलेबल हो जाएगी और हाथों हाथ मिल जाएगी। लेकिन रेट की बात आती है ना तो मेरे भाई आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप रेट फ़ोन पे करने से अच्छा अगर आपको माल लेना ही है ना तो आप फार्म आके विजिट करके वहाँ पे रेट करोगे तो सबसे बेस्ट टू बेस्ट मेरे लिए होगा और आपके लिए होगा। हाँ, आप बोलते हो मुझे सस्ता रेट चाहिए तो सस्ती बकरी भी है और हेवी बकरी भी है। आपका बजट के हिसाब से बकरियाँ मिलेगी, जितना आपका बजट जितनी आपकी रेट की कैपेसिटी उतनी मिलेगी। हाँ, आपको चाहिए कि केजी का रेट, तो केजी वाली बकरियाँ नहीं है भाई ये। ये जो वीडियो मैं बता रहा हूँ ना, ये तोल वाली बकरी नहीं है भाई, मैं आपको क्लियरली बोल रहा हूँ। देखो भाई, मैं जब भी वीडियो बनाता हूँ जितना खुल के बात करता हूँ ना, वो कोई फार्म वाला नहीं बताता। वो अपना मिक्सर, अपना मसाला छोड़ छोड़ के बकरियाँ बेचता है कि हाँ आ जाओ 240 में बकरे मिल रहे हैं। अरे भाई मिलते हैं, नहीं है उस रेट में, वो तो एक फंसाने का एक ज़रिया होता है भाई। कम रेट देखो आप मेरे ही रेट, अब मैं बकरे बेचता हूँ 320, ठीक है भाई, कोई बंदा वो मेरा 320 का रेट है और वो उसका 240 का, तो आप किसकी तरफ जाओगे क्लियर बताना। भले मैं ईमानदार हूँ, वो बेईमान है, आपको पता है, फिर भी आप उसी के पास जाओगे, मुझे ये मालूम है। और इस चीज़ में मैं होके भी मुझे मालूम है। फिर वो दो दिन बाद बंदा बोलता है यार उसने मेरे को आठ किलो लॉस किया, तो भाई वो तो अच्छा है, उसने तो कमा लिया। अब आप कुछ भी नहीं कर सकते, क्या हाथ में रह के भी कुछ नहीं कर पाओगे, तो इस चक्कर में मत पड़ो। देखो चीज़ चीज़ होगी ना भाई, जो अच्छी नस्ल होगी, जो क्वालिटी होगी, उसके पैसे तो देने ही पड़ेंगे, भले वो कितने की रे कितनी हो। मैं यही चीज़ बोलना चाहता हूँ, जो बंदा एकदम बकरी फार्म का नया सेटअप डालने की सोच रहा है, नया सेटअप, बिल्कुल नई सेटअप, और मुझे सिरोही या अजमेरी ब्रीड का ही बकरा माल चाहिए, तो मैं उसके लिए यही बकरियाँ रिकमेंड करूँगा। अगर उसका पचास बकरी का सेटअप बनाने का, अगर कोई बंदा ब्रीडिंग सेटअप भाई मैं अच्छे से फार्मिंग करना चाहता हूँ, मेरी राय मानो तो, बाकी आपकी मर्जी भाई। आप मेरा समझाना काम है, मेरा एक माल बेचना ही पूरा वो नहीं होता है भाई मेरा कि मेरे को माल ही बेचना है, मेरे को एक समझाना भी होता है। अगर बंदा समझे तो ठीक है, नहीं तो अपनी मन मर्जी से तो कुछ भी करे वो आपकी मर्जी भाई। अगर आपको सिरोही और अजमेरी ब्रीड की बकरियाँ चाहिए ना तो इस टाइप की बकरियाँ रखो। आपका पचास बकरी लेने का कैपेसिटी है तो मेरी मानिए ऐसी बीस बकरियाँ रख लीजिए और एक नंबर ब्रीडर रख लीजिए, आपका फार्मिंग सक्सेस नहीं हो जाए। मेरे भाई को उसी को यही कहूँगा, अब पचास बकरी के रखने की कैपेसिटी हो, आप उस जगह बीस ही रखिए, लेकिन अच्छी नस्ल रखिए। सस्ते के चक्कर में पड़ के तोल वाली बकरियाँ लेके आप फार्मिंग में सक्सेस नहीं हो पाओगे मेरे भाई, नहीं हो पाओगे।
मैं भी तोल से पहले देता था, वो देता था, अब नहीं देता हूँ। तोल में अब ऐसा माहौल हो गया है, जो भी बंदा आता है फंसता ही है। कोई भी चीज़ लो ना भाई, अब बकरी फार्म से रिलेटेड बकरी लो, बकरे लो, तो आप तोल वाले सिस्टम में फंसो ही मत। मेरी एक रिकमेंडेड है ये चीज़, हाईलाइट है, तोल वाली चीज़ में मत फंसो। और तोल वाली बकरियाँ लेनी ना, बकरे चलो मिल जाए कोई बात नहीं, बकरियाँ तोल वाली कभी भी मत लो, अच्छी नस्ल मिल ही नहीं पाएगी तोल में, ये मेरी मान के चलो। देखो भैया, खड़ा रेट में मैं मेरी रेट बताता हूँ ना, अगर <coughs> सॉरी मेरे से माल लेते हो तो फार्म पे आके आपके रिक्वायरमेंट के अनुसार, बस ये ध्यान रखना भाई, बहुत सारे बंदे बोलता है एक दे दो, दो दे दो, तीन दे दो। अगर कोई एक दो तीन पाँच लेना है ना तो आप फार्म विजिट करके लो, रेट भी वहीं करो ना, तो सबसे मेरे को भी बेस्ट रहेगा और आपको भी बेस्ट रहेगा। लेकिन ये नहीं कि फ़ोन पे रेट तय कर लो। अरे भाई फ़ोन पे कभी भी कोई भी धंधा हो, फ़ोन पे डीलिंग नहीं करता मैं, नहीं होती है। आपको लेना हो फार्म विजिट करो, फार्म पे माल मिलेगा, और फार्म पे नहीं मिलेगा ना मेरे भाई, फार्म पे नहीं मिलेगा तो मैं आपको दिलाऊंगा, ये मेरी गारंटी। बकरे को, बकरे को छोड़ देता हूँ, बकरे पे मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देता भाई, मैं बकरियों की बात कर रहा हूँ। बकरियाँ आपको मेरे फार्म से कम रेंज से लेके मतलब बारह तेरह हज़ार से लेके आपको हाईलाइट पैंतीस हज़ार तक बकरियाँ मिलेगी, ठीक है। मतलब एक अंदाज़ा बता देता हूँ। अब आप बंदा कोई अजमेर आया हो ना तो प्लीज़ एक बार मेरे फार्म पे विजिट करें। बकरियों के लिए ज़्यादा बोल रहा हूँ मैं, बकरों की ज़्यादा नहीं करता हूँ, बकरों का स्टॉक रखता ही नहीं हूँ। कोई आठ दस पंद्रह बकरे रखता हूँ, बाकी बकरियाँ तो मेरे पास एनी टाइम मिलेगी भाई, एनी टाइम, चौबीस घंटे। कभी भी आओ, बिना फ़ोन कर भी आओगे ना तो हेवी बकरियाँ ज़रूर मिलेगी, नॉर्मल बकरी भी मिल जाएगी, लेकिन ज़्यादा मैं क्यों है, मैं खुद बता रहा हूँ ना इस चीज़ को भाई के क्वालिटी रखो तो मैं हेवी की बोलूँगा। अगर आप फार्मिंग में सक्सेस होना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, आगे अच्छे से देखो भैया, हर बकरी रखना ठीक है, लेकिन आप फीड पे रखते हो ना तो थोड़ा बहुत बकरी को बाहर चरना भी बेस्ट होता है। अगर आप थोड़ा बकरी को बाहर चराओगे, अगर आपके पास जगह है घुमाने के लिए बकरी को, तो सबसे बढ़िया है। हाँ आप एक ऐसी देखो, राजस्थान से कोई भी कहाँ से बकरी लो ना भाई, क्लियर बता रहा हूँ, जो है जो बता, बता रहा हूँ, आप राजस्थान से कहीं से बकरी लो ना, थोड़ा बहुत बाहर घूमने वाली बकरियाँ ही बाहर घूमनी भी चाहिए, ठीक है। ऐसा सेटअप बनाओ जिससे बकरी आराम से घूमे, खाए पिए। और आपको एक भाई एक डाइट प्लान भी बता देता हूँ, कभी भी बकरी को बारिश के मौसम में आप ये ध्यान रखना, सवेरे के टाइम पानी जब वो उठे, क्योंकि वो पूरा दिन भर रात भर क्या है कि अपना पचाने के लिए उसको दाने को रात भर जुगाली करती रहती है, रात भर करती है ना भाई। सवेरे उठते उसको पानी दो, अच्छे से पानी पीने के बाद जो भी डालो पानी में कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद आपको सूखा दो, कोई भी सूखा था चारा हो आपके पास, चलो एक्स वाई जेड, मैं नहीं, मैं हर चीज़ का नहीं कहूँगा। हमारे राजस्थान में लौंग पत्ती मिलती है तो सब जगह लौंग पत्ती मिलती नहीं, कोई भी सूखा चारा दे दो। दोपहर के टाइम आप गीला चारा दो, लेकिन गीला चारा नमी वाला मत देना। अच्छे से वो नमी होती है ना, थोड़े थोड़े दाने दाने दब्बे दब्बे, तो वो चीज़ मत देना बारिश के टाइम, तो हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट देना ही नहीं। नमी सूखा हुआ चारा, मतलब सूखा मैं ऐसा नहीं बोलूँगा भाई, आप गीला चारा दे रहे हो ना, उसका थोड़ी नमी सूख, नमी उड़ जाने के बाद वो चारा दो। उसके बाद आप वापस दोपहर को पानी पिलाओ, पानी एनी टाइम मत दो, टाइम तीन बार दो, दिन में तीन बार अच्छे से पानी पीनी चाहिए, हर बकरी पीनी चाहिए, ये भी ध्यान। और शाम के टाइम आप दाना दे सकते हो, ठीक है। ये आप एक सेटअप चलाओ, अच्छे से बकरी फलेगी, और हो सके तो थोड़ा बहुत बाहर भी घुमा सकते हो। अगर आपके पास ज़मीन ज़्यादा है, अच्छे घुमाने की व्यवस्था है, तो थोड़ा घुमा सकते हो बकरी को, बेस्ट है। देखो बकरी इसमें ही खुश है। कोई बोलता है कि मैं कैसे पालूँ, क्या दूँ क्या नहीं दूँ, भाई देखो बकरी को मैंने बता दिया है कि सुबह उठते ही आप पानी दो, बेस्ट है। देखो हर मौसम में अलग है भाई, मैं हर मौसम की नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, अभी की मौसम की बता रहा हूँ, इस मौसम की, बारिश का मौसम है, ठीक है, इस मौसम की बता रहा हूँ। तो हर मौसम पे अलग अलग डाइट देनी चाहिए बकरे को। सवेरे पानी, उसके बाद सवेरे सूखा चारा, सूखा चारा और दोपहर को गीला चारा और शाम को दाना। ये बकरी हाईलाइट इसलिए बोल रहा हूँ कि क्वालिटी चीज़ होती है ना भाई, तो क्वालिटी चीज़ का ही जैसी रेट। ये मेरे पास लगभग प्रजेंटली बीस बकरियाँ हैं, हेवी है। वज़न में अगर वज़न की बात करते हो भाई तो एवरेज पिचहत्तर के जी बॉडी वेट है इनके, क्योंकि लोडेड है, दो दो बच्चे पेट में है और चार चार महीने की लोडेड है, मतलब एक महीने के अंदर अंदर सारी बकरियाँ ब्याने की वाली है और दो दो बच्चे ही लाएगी, ठीक है। जिस भाई को लेने का है मेरे फार्म पे आ सकता है, फार्म पे हमेशा अवेलेबल रहेगी हेवी बकरी। मेरे फार्म पे नहीं मिलेगी तो भी मैं अरेंज करूँगा, लेकिन एक रेट की बात हुई ना तो फार्म आके आप पूछोगे ना तो मेरे को भी अच्छा लगेगा। बहुत सारे मेरे भाई एक दो लेने वाले भी फ़ोन पे ही रेट का पूरा फिक्स करके आते हैं कि क्या रेंज तक मिल जाएगी, क्या रेंज तक मिल जाएगी। मेरी रेंज थोड़ी हाई लगती है, मतलब ज़्यादा लगती है, ज़्यादा नहीं लगती है मेरे भाई, ज़्यादा सस्ता देने वाला फंसा लेता है, लेकिन ज़्यादा मेरा रेट बाद में मेरा रेट कम लगेगा। जब आपको सस्ता लेने वाला केजी वाला है ना सिस्टम में फंसा लेगा ना, तब मेरा रेट जाए कम लगेगा आपको। बहुत सारे कॉल आते हैं भाई, फंसते हैं अजमेर का वो चीज़ नाम ना ख़राब हो, इसलिए एक बार फार्म विजिट करके आप रेट करो, खड़ी रेट करो, तोल वाला सिस्टम बंद करा दो, बेस्ट रहेगा। खड़ी रेट करो, जैसी बकरी जैसे है फार्म पे अवेलेबल उसका रेट करो, पसंद करो, गाड़ी लोड करो, ठीक है। लेकिन एक बार आपको अगर माल ही लेना ना तो फार्म अजमेर आके, फार्म आके बात करिए भाई, प्लीज़ यही रिक्वायरमेंट है। फ़ोन से अच्छा फार्म विजिट करके माल की बात करिए। लेकिन मैं बकरियों के लिए ज़्यादा बोल रहा हूँ, मेरे पास स्टॉकली बकरियाँ ज़्यादा रहेगी, बकरे मेरे बिना ऑर्डर के नहीं पड़े रहेंगे भाई, बकरे मुझे खस्सी ही रहेंगे मेरे फार्म में, खस्सी बकरे, ठीक है। बाकी बकरियाँ आपके सामने देखो, एक बार क्वालिटी पे गौर करो भाई, कैसी चीज़ है आप खुद देख के बता सकते हो कि बकरी चीज़ है भाई। जो नस्ल की चीज़ होती है ना, वो देखने से ही मालूम पड़ जाती है, उसका दिल खुश हो जाता है कि यार क्या चीज़ है। दिल उसका खुश होता है जिस चीज़ ब्रीड को देखते ही मालूम पड़ जाता है यार है नस्ल है भाई, चीज़ है, बदले क्वालिटी है, ठीक है। ये देखो ब्रीडर देखो आप, ये अदंत बच्चा आठ नौ महीने का, लेकिन चीज़ देखो यार, इन बकरियों के बच्चे हैं, ये ब्रीडर है। अब आप सोचो आठ नौ महीने का, आप सोच रहे हो कि यार तीस पैंतीस किलो होगा, इसका वज़न है भैया साठ किलो। लेकिन देखो यार झूठ नहीं बोलना, जो नस्ल होती है ना उसका बॉडी वेट अच्छा होता है, ये ध्यान रखना भाई। जो नस्ल होती है ना, जो नस्ल की चीज़ होती है ना, उसका बॉडी वेट हमेशा सात किलो एक महीने के अंदर बढ़ना ही बढ़ना है। और जो नस्ल की चीज़ नहीं होगी ना, उसका महीने में तीन किलो, दो किलो, चार किलो ये बढ़ेगा। और वो है तोल वाला माल, वो ही है भाई। तोल में मत फंसो, बकरियाँ जब भी लो कि ये क्या तोल की है, क्या केजी है। मेरे भाई जो है ना राजस्थान के है ना, वो बंदे तोल पे कभी नहीं फंसते, लेकिन बाहर वाले लोग ज़्यादातर तोल में फंस जाते हैं। तो जो हर चीज़ की तोल नहीं होता है भाई, खड़ा रेट भी होता है। जिसे अच्छी नस्ल चाहिए वो खड़ी रेट पे लो, बेस्ट रहेगा भाई, ठीक है। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you, धन्यवाद भाइयों।